नमस्कार माई ट्रेयर फ्रेंड्स बात करेंगे मद्धिप्रदेश के पुनरगठन के बारे में पिछली क्लासेस में हमने जाना मद्धिप्रदेश के सामानी परीचे के बारे में मद्धि परदेश के पुनर गठन में हम ये देखेंगे कि हमारे मद्धि परदेश का गठन केसे हुआ किस परकार से मद्धि परदेश बना सबसे पहले हम बात करेंगे 1947 से 1956 तक की इस्थती के बारे में आप जानते हैं 1947 में हमारा देश भारत आजाद हुआ लेकिन आजादी के समय जिस परकार के आप राजजी देख रहे हैं उस परकार के राज्य नहीं थे किस परकार से राज्यों का निर्मान हुआ यह सबी चीज़े आप पॉलिटी वाले सेगमेट में पढ़ेंके काफी डिटेल में आप वहाँ पर जानेंगे यहाँ पर आप सोट में समझ लीजिए कि 1947 में जब भारत को आजादी प्राप्त होती है तो आजादी के समय भारत में देशी रियासते थी जहाँ पर राजाओं का सासन हुआ करता था साथ ही यहाँ पर British प्रान्त हुआ करते थे जहाँ पर British Government सासन करती थी सेतालिस में जब आजाद होता है तो आजादी के पश्चाद सबसे पहले भारत के सामने रियासतों के एकिकरण को लेकर एक चुनोती रेती है तो यहाँ पर रियासतों के एकिकरण होता है और चार प्रकार के राज्य बनाये जाते हैं वे चार प्रकार के राज्यों की स्रेणी रेती है A, B, C और D याने पार्ट A, पार्ट B, पार्ट C और पार्ट D ये चार प्रकार के राज्यों की स्रेणियां बनती है इसमें होता क्या हαι कि part A स्रेणी में जो British प्रांते थे यहां पर विट्रीज Vermelment सासन करती थी उन प्रांतों को रखा गया, part B में देशी रियासतों को जो बड़ी रियासते थी उनको रखा गया पार C में छोटी देशी रियासतों को रखा गया और पार D में केवल एक ही छेत्री रखा गया जिसका नाम था अंडमान निकोबार दियुस समूर तो इस प्रकार से रियासतों का एक ही करण कर ब्रिटिस प्रांत का एक ही करण कर राज्योगी स्रेणिया बनाई गई तो वही स्रेणी हमारे मद्धिप्रदेश में भी हमें 1947 से 1956 तक देखने को मिलेगी तो अब देखिए जो हमारे मद्धिप्रदेश का मांचितर था 1947 से 1956 तक कुछ इस प्रकार से मद्धिप्रदेश का मांचितर देखने को मिलेगा और कुछ इस प्रकार से यहाँ पर प्रांतों का कह सकते थे division था तो अब आप देखिए 1947 से 1956 तक की स्थती यह है हमारा मद्धिप्रदेश मद्धिप्रदेश में यह वाला जो छेत्र था इधर की और यहाँ पर था British Government का सासन British Government के सासन के कारण इसे कहा जाता था मद्धिभारत ठीक है यहाँ पर देशी रियासते हो थी यह वाला जो छेत्र था यहाँ पर भी रियासते आपको देखने को मिलेगी और इसे कहा जाता था विंद्धिप्रदेश और बीच में आप देख पाने होंगे यहाँ पर है भुपाल स्टेट तो हुआ गया 1947 से 1956 तक जब चार प्रकार के राज्यों की सेणी बनाई तो हमने कहा पार्ट ए में बिटिस प्रांतों को रखा गया तो यह वाला छेत्र था बिटिस प्रांत इसे कहा जाता था आपर बिटिस पेसा था चार परे में इसम्रीय को सामिल के राजधानी तो हमने का और फ्रीट के सहे प्रांत इसे से कहा गया लगा इसम्रीदार हो में ही पार्ट A में सामिल किया गया इसके बाद पहुंचते हैं मद्ध भारत की और मद्ध भारत को पार्ट B में रखा गया क्योंकि यहाँ पर बहुत सी बड़ी रियासते देखने को मिलेगी इसके साथ ही पार्ट B को जब सोरी के सकते हैं मद्ध भारत को पार्ट B में रखा गया तो यहां की दो राजधानिया बनाई गई एक राजधानी थी इंदोर और एक थी ग्वालियर यहां पर 6 महा पार्ट B की राजधानी इंदोर रहती थी और 6 महा ग्वालियर रहती थी इसके बाद हमने क्या गहा था कि जो पार्ट C स्टेट था इस पार्ट C स्टेट में छोटी छोटी रियासतों को रखा गया जैसे इस विंधिप्रदेश में लगभग 38 रियासते थी तो इन 38 रियासतों को पार C में रखा गया। इसके अलावा भौपाल स्टेट को भी पार्ट सी में रखा गया आगे क्यों आप देख पारे हैं उन्गे पार्ट दी तो पार्ट दी में एक मात्र छेतर अंडबान निकोबार ब्यूप समू को रखा गया था इसलिए इसका जिक्रा आपको नहीं मिलेगा तो इस प्रकार से म पार्ट B में कौन सा जातर सामिल पार्ट C में कौन सा छेतर सामिल था एक बार और मैं आपको बता देता हूं पार्ट A में सामिल किया गया जबकि भौपाल एस्टेट की भौपाल थी अब इससे सम्मंदित कुछ प्रेशन जो पूछे जाते हैं वो आप देखिए जो पार्ट A स्टेट था इस पार्ड A स्टेट को यानि की CP बरारगो पार्ट A स्टेट में कब सामिल किया गया तो वे किया गया था 1947 में प्रेशन यही बनता है इसके साथ ही जो पार्ट A स्टेट के मुख्यमंद्री बनाये जाते हैं या राजप्रमुख बनाये जाते हैं वे बनाये जाते हैं पंडित रविसंकर सुकल ये भी सिंपल सा प्रेशन पूछा जाता है इसके अलावा इसके राज जपाल भी बनाया जाते हैं तो इसके राज जपाल थे E. रागवेंदर राउ यह आपको ध्यान रखना है तो आपको Part A में क्या क्या चीज़े ध्यान रखना है कि Part A की राज ध्यानी नाथपुर थी इसमें CP बरार वाला छेतर सामिल था 1947 को इसे पार्ट A में सामिल किया गया और इसके राजप्रमुक पंडित रभी संगर सुकल और राजपल ईरागवेंद राओ थे पार्ट B स्टेट की बात करें तो पार्ट B स्टेट में था मद्धिभारत छेतर 22 अप्रेल 1948 को लगबग 25 रियासतों को 25 रियासतों को मिलाकर पार्ट B स्टेट बनाया गया और इसकी राजप्रमुक रखी गई थी इंदोर और ग्वालियर और यहां के राजप्रमुक बनाय जा जा जए थे लीलाधर शेट तो यह सिंपल से प्रेशन ये से पुचा जाता है कि पारट B की राजधानी क्या थी इंदोर और ग्वालियर यहां के राजप्रमुक कोन थे तो लीलाधर शेट यहां के राजप्रमुक थे पार्ट C स्टेट में हम बात करते हैं विंद्र प्रदेश की सबसे बेले पार्ट C स्टेट में विंद्र प्रदेश को यहाँ पर यह बुंदेलफन और बगिंकन वाला छेतर है तो इसकी लगबग 38 रियासतों को मिला कर मार्च 1948 में पार्ट सी स्टेट में इनको सामिल किया गया और यहां के प्रमुक बनाए गए संबुनात सुकल ध्यान रखना है पाट C स्टेट या विंद प्रदेश के राजप्रमुक कोन थे तो वे थे संभुनात सुखल और इसकी राजधानी थी रीवा पाट C स्टेट में ही भोपाल को सामिल किया गया और 1 जून 1950 को भोपाल का विले भारत संग में किया गया था कि भोपाल का विले भारत संग में कब हुआ तो ध्यान रखना है 1 जून 1950 को और इसके जो राजप्रमुक बनाए जाते हैं वे बनाए जाते हैं डौक्टर संकर दयाल सर्मा तो आपको ये बात है इतनी ही ध्यान रखनी है कि 1947 से 1956 तक कि क्या इस्थती थी पार्ट A में कौन सा छेतर सामिल था पार्ट B में कौन सा छेतर सामिल था पार्ट C में कौन सा छेतर सामिल था यहां के राजप्रमुक कौन थे इसकी राजधनी क्या थी अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि किस प्रकार से इन पार्ट या कह सकते हैं पार्ट A, B, C, D इन चार प्रकार के राज्यों की सेनियों को समाप्त कर मद्धिप्रदेश का पुनरगठन किया गया इसके बारे में अगले वीडियो में बात करेंगे मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद